हलो गाइस वल्कम बैक तो माई चैनल आई हूप आप सब ठीक हो जिन जो लोग मुझको नए देख रहे हो उनको मैं बता दू मेरा नाम है अर्पीता तो मैं आज जो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वह है आई-लाइनर के तो मैं यहाँ पर थी टाइप आई-लाइनर ड्रो करी हूँ और जो लोग बिगनर्स है जिन लोगों का आई-लाइनर ड्रो करने के टाइम पर प्रॉब्लम होता है उन लोगों के लिए बहुत ही इजी एक स्टेप मैं आप सब को बताऊंगी तो तो यह वीडियो आप सब के लिए हेलफुल होगा तो जरू सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन पर भी क्लिक कर देना ताकि जब मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करो आप सबसे पहले नोटिफाइज है चले वीडियो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट जो आई-लाइनर में ड्रो करूंगी उसके लिए छोटा छोटा त्री लाइन ड्र से बड़ा है और इनको ये त्री लाइन को मैं एटच कर लूँगी जॉइन कर लूँगी और फिल अप कर लूँगी ये जो लाइन है ये जो वी लाइन वी लाइन है ये बहुती एजियेस्ट एक लाइनर है जो लोग वींग क्रियेट करने से डरता है या जिन लोगों का द बार जरूर ट्राइ करना और देखना उसके बाद मैं मेरी इनर कॉर्णर से आउटर वी तक छोटा-छोटा लाइन करके इसको ड्रॉ कर लूँगी यह जो विंग लाइन है यह एकदम पर्फेक्ट होता है देखो कितना पर्फेक्ट है मैं कोई एक्स्ट्रा कुछ नहीं किया है सिर्फ यह थ्री लाइन्स ड्रॉ करी हूँ और उसको आइटाच कर लिया है और उसको फिल अप कर लिया है और कुछ नहीं सेगेंड जो स्टेप है जो लाइनर है उसके लिए हमारी जो आई लैशेश है उसकी करीब करीब से छोटा छोटा करके एक पतला सा एक लाइन ड्रॉ करना है थोड़ा थोड़ा करके कीजिए एक बार से ही मत कीजिए और आई लाइनर जो आई लाइनर का जो ब्रॉश होता ह उसमें से पूरा एक्स्ट्रा जो प्रोड़क है उसको निकाल दीजिए उसके बाद आप आई-लाइनर ड्रॉ किजिए मैं देखिए छोटा-छोटा लाइन क्रियेट करके आई-लाइनर ड्रॉ करी हूँ यह बहुत सिंपल सा एक आई-लाइनर ड्रॉ करी हूँ मैंने ज्यादा कुछ बड़ी विंग लाइन नहीं क्रियेट किया है जो लोग बिगिनर से उसके लिए बहुत अच्छा एक स्टेप है तो यहाँ पर मेरा जो आई-लाइनर है वो क्रियेट करना हो गया है तो देखिए कितना सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पर एक चोटू सा विंग लाइन क्रियेट करके एक सिंपल सा लाइनर क्रियेट करी हूँ आई-होप आप सबको अच्छा लगेगा ज़रूर एक बार ट्राइ करना बिगिनर्स के लिए बहुत ही एफेक्टिव एक प्रोसेस है देखो कितना सुन्दर लग रहा है तो थर्ट जो आई-लाइनर मैंने ड्रॉ किया है उसके लिए सेगंड वाले आई-लाइनर से ही मैंने थर्ट वाले आई-लाइनर को ड्रॉ करी हूँ उसके लिए जो एक्स्ट्रा प्रोड़क है मैं बॉटल में निकाल लूँगी और मैंने मेरी मेडिल आई-लीट से थोड़ा-थोड़ा करके आई-लाइनर ड्रॉ करूँगी थोड़ा-थोड़ा ड्रॉ करके मैं एक मेरी आउटर वी में एक बड़ा सा एक विंग क्रियेट करूँगी बड़ा सा एक लाइन क्रियेट करूँगी उपर की तरफ करना होगा और उपर से मेरी मैं मेरी आई-लेश की तरफ एक लाइन ड्रॉ करूँगी देखे, देखे, यहाँ पर हो गया है, और थोड़ा सा define करना होगा, और थोड़ा सा dark करना होगा इसलिए मैंने और थोड़ा product apply करी हूँ, और थोड़ा सा product inner corner पे भी apply करना होगा एक वी की तड़ा लाइना ड्रॉ करना होगा यहाँ पर तो यहाँ पर मेरा थर्ड जो स्टेप है वो हो गया है देखिए कितना इजी एस्ट तरीके से मैंने विंग लाइन क्रिएट कर दिया है आई होप अब सब के लिए यह जो मैंने वीडियो किया है यह हेल्फूल होगा हेल्फूल होगा तो जरूर एक लाइक कर देना और मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब मैं कोई न्यूँ वीडियो पोस्ट करूँ आप सबसे पहले नोटिफाइट रहे चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए घर में रहना सेफ रहना और हेल्दी रहना चलिए बाई बाई